पलबल की गाउं कमरावली में सडख हाथसे में एकी परिवार के चार लोगों की मौत के हाथसे से अभी लोग उभरे ही नहीं थे कि शुक्रवार की सुबह गाउं होशंगाबाद के निकट, स्कूल बस और आटो की भीशन, सड़क दुरगटना में एक ही परिवार के पांच लोगों की मौत से गाउं सुल्तानपुर में मातम पसर गया एक और जहां हाथसे के बाद अस्पताल में लोग गंभीर हालत में थे और पंच की मौत हो चुकी है, वहीं दूसरी और ऐसे हाथसों को व्यापार समझने वाले एक एम्बुलेंस चालक ने अस्पताल से मातर 12 किलोमेटर की दूरी पर शौप पहुचाने के 2200 रुपे मांगे एक लड़के परमुल्ट का एक्सिडेंट हुआ था, तो उसके सब को ले जाने के लिएम्बुलेंस वारब 2200 रुपे मांगे। कितना होता है मौत के बाद भी कहीं वेपार को सोचा जा रहा है। देस्पी विजेपाल ने मामली की जानकारी देते हुए बताया कि गाउं सुल्तानपुर और घर्रोट निवासी एक ही परिवार के दरजन भर सदर से पलवर के गाउं असावटा में एक शादी समारोह में शामिल होने के लिए आये थे। खड़े पेड में जा लगा। इस हादसे में आटो सवार समीत पांच लोगों की मौत हो गई जबकि छे लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। इस हादसे के बाद से बस चालक बस छोड़कर मौके से फरार हो गया। ये एकसिडेंट सुर्तापूल गाओं के एक दिरवार के अच्शाथा गाम में तोसाथी पुंक्सेल में आपनी आटो में आटो में आटो में आटो से जब आपे जा रहे थे तो आप लो स्कूल की बस बड़ा सामने से आथा। और साने साने से तक्कर होगी और उस तक्कर में दो जैंट्स तीन फीने एकस्पार होगी और पांच आदमी जो हैं इंजर्ड हैं उनकी आलगत अभी थूँक है उचार किया जार हैं तक्पारी होस्पिटल से और उसके केस डिजिशन कर दिया तब दीज जारी है बस को कब बतादे की हाथसे के वक्त बस में स्कूली बच्चे भी सवार थे लेकिन उन्हें किसी तरह की कोई चोट नहीं आई है सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने शौओ को कबजे में लेकर पोस्ट मातम के लिए नागरिक अस्पताल भीजवाया और घायलों का एक निशी अस्पताल में उपचार्च वल रहा है पुलिस ने बस को कबजे में ले लिया है और केस दर्श करके जाच की जा रही है नागरिक अस्पताल में शौओ का पोस्ट मातम कराया ज़ा रहा है पोस्ट मातम के बाद शौओ परिचनों के हबारे कर दिये जाएंगे वहीं घटना की जानकारी मिलते ही पलवल विधायक दीपक मंगला भी पलवल के नागरिक अस्पताल पहुचे और मृतक के परिवार को सांत्व न दी बहराल चांदहट थाना पुलिस ने मामले में स्कूली बस को अपने कबजे में लेकर आगामी कारवाई शुरू कर दी है वहीं इस हादसे के बाद से बस चालक मौके से फरार हो गया सत्य खबर के लिए पलवल से नितिश शर्मा के रिपोर्ट झालक मौके रिपोर्ट